नमस्कार, Gharelu Nuskhe Maa Ke channel में आपका स्वागत है। आज मैं बात करूंगी गले की खराश की, यानी कि गले में खराश है या खांसी है, धसका है, बलगम है, जो कि आजकल वायरल का समय चल रहा है तो वायरल ठीक हो जाता है लेकिन गले में खराश रह जाती है। हम बहुत सारी गरम-गरम चीज़ें लेते हैं, काढ़े पीते हैं, जिसके कारण भी गला खुश्क हो जाता है या खराश हो जाती है गले के अंदर, खिचखिच जिसे कहते हैं। लेकिन क्या हम ऐसा घरेलू उपाय कर सकते हैं? बहुत सारे आप करते होंगे, लेकिन हो सकता है ये आपके लिए कुछ नया हो, कुछ हटके हो और कुछ ज़्यादा लाभदायक हो। तो ऐसा ही एक नुस्खा लेकर मैं आपके बीच में, तो चलिए झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाले तमाम नुस्खों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं आज बात कर रही हूँ गले की खराश की। वायरल का सीजन हो, सर्दी का मौसम हो या जो भी कुछ हो, मतलब जितनी भी परेशानी अगर गले में किसी भी वजह से, कभी-कभी कुछ खट्टा खा लेने से भी हो जाता है, सर्दी लगने से भी हो जाता है, गले में खिचखिच, बच्चे भी खिचखिच खिचखिच करते रहते हैं और आपको लगता है कि कैसे ठीक हो। लेकिन कोई एक देसी नुस्खा ऐसा भी होता है जो महंगी से महंगी दवाइयों पर भारी पड़ जाता है। बहुत सारे सिरप हम बाजार से लाला का पी, पीते हैं, बहुत सारे गले में इन्फेक्शन बताते हैं डॉक्टर, आप एंटीबायोटिक खाते हैं, बहुत सारी दवाइयाँ खाते हैं, लेकिन आराम नहीं होता, जबकि गला और खुश्क हो जाता है कि हमने तो बहुत सारे सिरप पी लिए हैं, हमने आयुर्वेदिक सिरप भी पी लिए, लेकिन नहीं आराम हो रहा। अगर नहीं हो रहा तो एक नुस्खा ये भी अपना कर देखिए। आपको करना क्या, बिल्कुल सिंपल है, बच्चे से लेके बूढ़े तक सभी के लिए कामयाब है। एक चम्मच आपको शहद लेना है, किसी भी कंपनी का आप शहद ले सकते हैं, किसी भी कंपनी का जो, जो भी आपके घर में आता होगा वही शहद आप ले सकते हैं। एक चम्मच शहद लीजिए, और अगर कुछ शुगर से संबंधित प्रॉब्लम है तो शहद की मात्रा कम भी की जा सकती है, यानी आधी चम्मच भी। उसमें एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर, काली मिर्च कौन सी? काली मिर्च साबुत बाजार से लानी है और खुद पीसनी है। अपने घर की मिक्सी में आप काली मिर्च का पाउडर बनाइए और उसको हल्का सा कपड़छन कर लीजिए, जिससे कि बिल्कुल भी उसके अंदर कोई जरा सा भी वो मोटा ना रहे। उसके बाद उसको पाउडर को आपको क्या करना है कि आधी चम्मच जैसे आपने शहद लिया तो एक चुटकी, सिर्फ एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर अच्छे से मिलाकर और उसे दिन में दो या तीन बार आप चाट लीजिए। उसके आधे एक घंटे तक आपको कोई पानी या लिक्विड नहीं लेना, ना खाना है ना पीना है। मतलब मैं, मुझे ऐसा लगता है कि एक में दिन में अगर आपने तीन बार भी इसको ले लिया तो आप रात को आराम से सो पाओगे। आपको बिल्कुल भी ये नहीं लगेगा कि मेरे को खांसी भी थी या मेरे को गले में खराश थी या मेरे कुछ गले में प्रॉब्लम थी। दो से तीन बार लेने में ही आपको इतना आराम मिलेगा और उसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं। चार दिन, पाँच दिन, छः दिन आप ले लीजिए, जब गला बिल्कुल ठीक हो जाए तो उसको छोड़ दीजिए। ये बच्चे को भी आप चटा सकते हो, ठीक है, और आप खुद भी जो भी चाहे वो इसको चाट सकता है बिल्कुल आसानी से। एक मिनट में आप करके दें। हल्का सा भी गला बैठा नजर आए, लगे कि आज गले में थोड़ी दिक्कत हो रही है, कोई दर्द हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो आप इसको तभी की तभी यूज़ कर लीजिएगा। और वैसे तो हल्दी में भी अगर आप थोड़ा सा एक कप गुनगुना दूध लेते हैं, खूब मतलब थोड़ा गुनगुना दूध लेते हैं और उसके अंदर दो चुटकी हल्दी डाल लेते हैं और उसके बाद बच्चे को पिला देते हैं, तो अंदर की सारी जकड़न, खांसी, खराश, जुकाम, नजला, इन्फेक्शन, सारी चीज़ें दूर हो जाती हैं। तो जो भी चाहें आप दोनों चाहें दोनों भी यूज़ कर सकते हैं, एक चाहें एक भी यूज़ कर सकते हैं, छोटे बड़े बच्चे सब यूज़ कर सकते हैं और गले की किसी भी परेशानी से आपको बहुत आसानी से आराम मिलेगा, जो अब तक बहुत सारी दवाइयों से भी नहीं मिला होगा। तो आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। आशा करती हूँ नुस्खा आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। मिलती हूँ एक और ज़बरदस्त नुस्खे के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में और भी कोई रेमेडी आपको चाहिए तो उसके बारे में लिख के मुझे ज़रूर बताइएगा। और तमाम नुस्खों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।